नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आप ऐसा वेबसाइट या फिर कुछ ढूढ़ना चाहते हैं जहापा आप बड़िया से लोगो बना सके पोस्टर बना सके या फिर किसी भी पिक्चर रिलेटेट काम कर सके तो मैं आज आपके लिए बड़िया वेबसाइट लेके आसानी से कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियाल यहाँ पर सारे ओप्शन से पोस्टर फ्लायर इंविटेशन इन्फोग्राफिक बिजनस कार्ड यूटूब चैनल आर्ड फेस्बुक कबर सब कुछ इसके जरी आप बना सकते हैं वैसे इस वीडिय हम यहाँ पर सारे तरके से लोगो बना सकते हैं मैं यहाँ पर ओल डिजाइन पर क्लिक करता हूँ देखिए बहुत सारे टेंप्लेट पहले से अबलेबल है यह फिर आप खुद से भी बना सकते हैं मैं आज आपके फूट वेपसाइट के लोगो बना के दिखा हूँगा और देखिए आ चुका है अब यहां पर जो color देखिए यह जो color मुझे ठीक टग नहीं लग रहा है तो इसका color मैं कोई भी ले सकता हूँ यहां पर देख सकते दो color option यह पहला वाला option यह उपर का color मैं सोच रहो कि यह थोड़ा सा blue हो जाए देखिए blue हो चुका है नीचे का chocolate मुझे ठीक टक लग रहा है अगर आप चाहते कि blue की लबा कोई और color तो यहां पर प्लास option पर click कर सकते करोरो color यहां पर है भले भले देखिए नीचे तारीक लिखा कि काप से भले भले अब इसे भी edit कर सकते यह फिर अगर आप चाहे तो इसे delete भी कर सकते इस पर click करके कोने में जैसी delete पर click करेंगे यह delete हो जाएगा देखिए यहां पर Bradley लिखा है इसे मैं edit करना चाहता हूँ इ अगर आप इसका भी color चेंज करना चाहते तो इस पर click किजिए उपर जाएए मैं इसे green कर लेता हूँ देखिए ग्रीन हो चुका है इस ऐसे है कुछ भी इसमें edit कर सकते यह बेकारी नाम इसमें रहने देता हूँ इसे भी edit कर सकते तो ऐसी देखिए ऐसे हम कोई भी available template को edit कर सकते फिर हम उसे अपने computer में download कर सकते वह भी तीन format वे jpg, png, pdf अगर आप चाते कि आप आपका कोई logo लगाए तो उसका भी option है इसके लिए upload option पर जाए जाके browse image आपके PC में से वह png file जो आप आपने logo में इस्तेमल करना चाते बस उसे download कीजिए देखिए मैंने पहले इतन option आजाए देखिए बस single click क्लिक करने से यह शांदार सा 3D लोग यहां पर आ चुका है अगर आप इसे भी change करना चाते क्लिक कीजिए delete दूसरा आ चुका है आप ऐसी इसका size भी change कर सकते यह भी पसंद नहीं इसे भी delete किके एक food लोगो है इसलिए इस पर क्लिक कीजिए एक द दाल सकते यहां पर देखिए element, element के अंदर आप कोई भी custom shape डाल सकते जैसे देखिए मैं इस picture के आसपास एक काला border देना चाता हूँ देखिए यह बाला border size में बढ़ाए चलिए थोरा सा छोटा कर देते हैं या फिर एक काम करते हैं इस green border के उपर इसे दे देते हैं देखिए हो गया तो यहां पर इतने सारे shapes आप बना सकते तो आपको तो पता चल गया होगा कि template में पहले से ही बना हुआ कुछ logo है जिसे आप आसनी से edit कर सकते element option के अंदर देखिए automatic line आ चुका है line dot कोई भी शेव आप डाल सकते या फिर आप चाहे तो इसमें icon भी add कर सकते जैसे कि क्योंके खाने बाला option है इसलिए food देखिए food के अंदर मैं apple add कर देता हूँ एक साइट पर apple और दूसे साइट पर कुछ और तो ऐसे ही आपना मंचा कोई भी लोगों इससे बना सकते तो देखिए element photo इसके अंदर पहले से अवेलेबल बहुत सारे photo है आप background में दे सकते देखिए कितने सारे photo है और सारे high resolution photo है एक में मैं click करके दिखा देता हूँ एक दम high resolution photo आप कोई custom में चार्ट इसमें लगा सकते है upload option तो मैं आपको दिखा चुका हूँ इसके जरीए आपके computer से कोई भी file यहाँ पर upload कर सकते text, text के जरीए आप देखिए मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर कुछ text हो तो add heading पर click कीजिए इसे drag करके उपर ले जाए इसे edit कीजिए कुछ भी यहाँ पर लिग सकते इसका color आसनी से यहाँ से change कर सकते, bold, italic, underline कुछ भी कर सकते, इसका size भी change कर सकते, देखिए यहाँ पर सारे available size है यहाँ पर अगर चाहे तो यहाँ से कोई भी font style भी change कर सकते, देखिए font style चेंज हो चुका है, ऐसे ही आप sub heading, body कुछ भी कर सकते यहाँ पर अगर आप लोगों के अंदर आप चाहते है कि कोई quotation ही हो, तो इसमें क्लिक कीजिए, एक quotation यहाँ पर add हो चुका है मतलब इस website से आप कुछ भी customize कर सकते, अब देखिए module, इसके अंदर कुछ readymade चीजे है, जैसे कि आपने कुछ website में दिखा होगा नीचे कुछ logo के picture है, picture देके लिखे है कि यह सारे हमारी experts है, या फिर नीचे बहुत सारे कुछ numbers से देखिए ऐसे ही बहुत सारे numbers देके लिखा है, कि इतने सारे logo ने हमारे साथ join किया है, यह सब कुछ ऐसे हम बनाते हैं इस website से और अगर आप चाहते हैं कि background में कोई color हो, उसके लिए भी कोई problem ने, देखिए यहाँ पर बहुत सारे पहले से ओबेले-बेले कोई भी आप चूज कर सकते हैं, अगर आपको पहले से दिया हुआ, यह color पसंद नहीं आता है, तो यहां से कुछ solid color यह फिर gradient color चूज कर सकते हैं, gradient मतलब ऐसी light से deep यह फिर deep से light होता है, अगर आप चाहते हैं कि gradient का भी position change हो, यहां पर option है कि gradient color को भी चेंज कर सकते हैं, औ मैंने पहली कहा था, ऐसी plus option पर क्लिक करके, आप करोरो color चूज कर सकते हैं, तो उमीद आपको समझ में आगया होगा कि कैसे हम इस website के जरिए बहुती बढ़िया तरके से logo हम बना सकते हैं, और इस वीडियो के description में मैंने इस website का proper link दिया है, आप उसमें क्लिक करके इस website को ज अब भी बीचार इस वीडियो के बार मैं बोने इस comment section में जो लिखेगा, तो मिलते अगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you